Hello friends, welcome और welcome back to my channel Learn with Gunn. So friends, एक न्यू टॉपिक फाइनेंशियल इंक्लूजन जिसे हम पढ़ चुकी हैं, आज हम पढ़ेंगे investment banking के बारे में। ये दोनों टॉपिक जो है आपके financial institution सब्जेक्ट जो है इसमें इंक्लूड होती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं investment banking, ये जो टॉपिक है इसके अंदर हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे इसका मीनिंग, इसके फंक्शंस की investment banking जो है कैसे काम करती है, इसके टाइप कितने, के क्या टाइप होते हैं investment banks के, एंड सर्विसेज कौन कौन सी प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देर की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि investment banking का मीनिंग क्या होता है। सो देखिए, इन्वेस्टमेंट है वो दो वर्ड्स को मिला के बना है। किसको? Investment banking, जो आपका पूरा कॉन्सेप्ट है, please write it there, investment banking. Investment banking बना के मिला है इन्वेस्टमेंट प्लस बैंकिंग। तो पहले हम देखेंगे इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, फिर हम देखेंगे कि बैंकिंग का मतलब क्या होता है, एंड then फिर दोनों को मिक्स करके देखेंगे कि investment banking का मतलब क्या होता है। ठीक है, सो, सो देखिए इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं इन्वेस्टमेंट एनालिसिस की वीडियो में, आप जाकर देख सकते हैं उस playlist के अंदर इन्वेस्टमेंट, स्पेकुलेशन, गैम्बलिंग सबका मीनिंग काफ़ी अच्छे से क्लियर है। तो यहाँ पे वर्ड है आपका इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या होता है? किसी भी असेट्स को ख़रीदना, उसे एक्वायर करना और इस तरीके से ख़रीदना, ये सोचकर ख़रीदना कि वो हमें फ्यूचर में हमारे लिए किसी ना किसी तरीके की इनकम को जनरेट करेगा या फिर हमारी कैपिटल अप्रिशिएट होगी। ठीक है, जैसे कि आप कुछ भी किसी सिक्योरिटी में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो आपकी एक तरीके की इन्वेस्टमेंट है। वाई वो इन्वेस्टमेंट क्यों है? क्योंकि उससे आपके, आपको रिटर्न इनकम मिलेगी। ठीक है, जैसे कि अगर आप डिबेंचर खरीदें तो आपको इंटरेस्ट मिलेगा, या फिर आपकी कैपिटल अप्रिशिएशन होगी अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो। इक्विटी इन्वेस्टमेंट आपको पता ही है ऑलरेडी, काफ़ी सारे वीडियो से आप जाकर चेक कर सकते हैं। इकोनॉमिक सेंस में आप क्या कर सकते हैं कि आप an investment is the purchase of goods that are not consumed today but are used in future to create wealth. यानी कि इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है कि ऐसी कोई भी चीज़ जिससे आप अभी कंज्यूम नहीं कर रहे हो, ठीक है, but are used in future to create wealth, लेकिन आप उसे फ्यूचर में यूज़ करेंगे। तो ये इन्वेस्टमेंट का मीनिंग। अब देखते हैं बैंकिंग का मतलब क्या होता है। Banking the type of business done by bank. Banking का मतलब क्या है? वो सारे काम जो बैंक करते हैं उसे हम बैंकिंग कहते हैं। बहुत सिंपल डेफिनेशन है। सो बैंक होता क्या है? एक कंपनी होती है एक तरीके की जो कि रिसीविंग मनी का एक बिजनेस करती है, जिससे पैसे लोगों से मिलते हैं और वो ड्राफ्ट को कलेक्ट करती है। और मेन सबसे काम क्या होता है, लोगों से पैसा लेती है and lend money to needy, और जिसको ज़रूरत होती है वो उसे लोन देती है। ओके, ये सिंपल बैंकिंग हो गया। और अब हम मीनिंग पढ़ेंगे कि investment banking का मतलब क्या होता है, यानी कि investment bank जो है वो दूसरे बैंक से अलग क्या है, इसकी मीनिंग से ही हमें क्लियर हो जाएगा। तो देखिए investment banking क्या होती है, इट इज़ स्पेशल सेगमेंट. ये क्या है? स्पेशल सेगमेंट है बैंकिंग ऑपरेशन का, जो कि हेल्प करता है इंडिविजुअल्स की या organisation की टू रेज कैपिटल। ये आपको इंपॉर्टेंट थिंग आई है, कैपिटल को रेज करने में हेल्प करता है and provide financial consultancy services to them. और किस लिए हेल्प करता है इन्हें? फाइनेंशियल कंसल्टेंसी सर्विसेज देने में। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप मान लीजिए कि कोई भी एक न्यू कंपनी है, सपोज एक्स वाई जेड एक कंपनी है and X Y Z company को न्यू अभी ओपन हुई है, सो इसे ऑफकोर्स कैपिटल तो चाहिए होगी। सो अब ये क्या करेगी, कैपिटल को रेज करेगी। लेकिन अभी न्यू कंपनी है तो ना इसके पास इतना एक्सपीरियंस है, ना इसके पास इतनी एक्सपर्टाइज है, आई I mean mean, कि जिससे वो क्या कर सके, कैपिटल को रेज कर सके। सो यहाँ पे ये जाएगी investment bank के पास कि आप मेरी हेल्प करो कैपिटल को रेज करने में। तो investment bank क्या करेगा, कैपिटल को रेज करेगा और सिर्फ ये नहीं कि उसमें हेल्प करेगा, मतलब उसमें हेल्प करने के साथ साथ ये उसे एडवाइस भी देगा। कैसी advice? Financial consultancy services. Consultancy services का मतलब एडवाइस देना, कंसल्ट करना कि आप ऐसा करिए तो बेटर रहेगा, और फाइनेंस से रिलेटेड ही देना कि आप डेप्ट करिए, इक्विटी रखिए, इतना रेशियो रखिए, ये रेशियो रखिए, बहुत सारे होते हैं, ठीक है। एक्सपर्ट को सब बताएगा उसे। सो ये मीनिंग हुआ आपका investment banking का। आगे देखिए और क्लियर होगा। Investment banking done by investment bank. कौन करता है investment banking को? Investment bank करते हैं। सो इसके लिए तो आपको investment bank का मतलब भी पता होना चाहिए। सो अब देखिए investment banks क्या होते हैं। Investment bank क्या होते हैं? Investment bank और financial intermediaries that acquire the saving of people. Investment bank या फिर आप कह सकते हैं इसे आप दूसरा नाम देखिए, यहीं से पता लग गया, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज भी इसे हम कहते हैं, जो कि बहुत सारे टाइप के होते हैं, उसका एक टाइप ये भी है, ठीक है, जो कि फाइनेंस को एक्वायर करने में जो एक मीडिएटर का काम करते हैं उसे हम कहते हैं इंटरमीडिएरीज, फाइनेंशियल इंटरमीडिएरीज। ये क्या करते हैं, लोगों की सेविंग को एक्वायर करते हैं, लेते हैं और इस फंड को ये एंटरप्राइजेस में लगा देते हैं और उससे उनकी हेल्प करते हैं प्लांट खरीदने में, उनका इक्विपमेंट खरीदने में। सो ये होते हैं आपके investment bank. जो भी investment banking का काम कर रहा है उसे कहते हैं आप investment bank, ओके। और ये बहुत सारे हैं आपके पास, इंडिया में भी हैं, इंडिया से बाहर भी हैं। और ये सेबी के लिए, सेबी से आपको रजिस्टर्ड होना पड़ता है। आई थिंक सेबी मैंडेटरी है कि आपको सेबी से परमिशन लेनी ही होगी। और सबसे पहले सेबी ने 1972 में ये स्टार्ट किया था, एक पब्लिक सेक्टर बैंक उसने सेटअप किया था 1972 में, जिसने कि investment banking की तरह काम किया था। फर्स्ट ये बैंक सेटअप किया गया था सेबी के through. All right, so I think आप 136 रजिस्टर्ड सेबी के पास करंट में इसके बैंक्स हैं जो कि investment banking की तरह काम कर रहे हैं। आप इसे रीचेक कर सकते हैं फॉर अपडेटिंग। नेक्स्ट देखिए investment bank के बारे में और भी चीज़ें जो आपको समझ आएगी। Investment bank क्या होते हैं? Investment bank हेल्प करते हैं कंपनी की और गवर्नमेंट की। किस किस की हेल्प करते हैं? किसी भी कंपनी की या गवर्नमेंट की, और या और या फिर उनकी किसी एजेंसी की कि वो मनी को रेस कर सकें। सिंपल सी वही बात है, मनी को रेस करने में हेल्प करते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया investment banking के मतलब में। और सिक्योरिटी को सेल करने भी हेल्प करते हैं प्राइमरी मार्केट में, बिकॉज प्राइमरी मार्केट में अब कोई आप अगर सिक्योरिटी सेल कर रहे हैं तो उसे किसी कंपनी को पैसा मिलेगा, सो उसमें भी वो उसकी हेल्प करते हैं। सो ये हुआ investment bank. तो अब आपके पास अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है, सो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको investment इन्वेस्टमेंट का investment banking दो वर्ड से मिलके बना है, आपको वो लिखना है। फिर आपने इन्वेस्टमेंट का मतलब बताना है, फिर बैंकिंग का मतलब बताना है, फिर investment banking complete meaning बताना है और फिर आपने उसके बाद investment bank का भी मीनिंग बताना है, यानी कि आपको कॉन्सेप्ट जो है वो पूरा एक्सप्लेन करके वहाँ पर आना है। सो, अब बात करते हैं एग्जाम्पल की। देखिए एग्जाम्पल हम देखेंगे तो हमें काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि investment banking किस तरीके से काम करती है। सो, एक कंपनी है, हम लेते हैं उस कंपनी का नेम ए बी सी। ये ए बी सी कंपनी है। सो ये क्या करना चाहती है, ये एक एक्स वाई जेड कंपनी को ख़रीदना चाहती है। हम यहाँ एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। एक्स वाई जेड कंपनी को ये ख़रीदना चाहती है, उसे ख़रीदने के बारे में सोच रही है, लेकिन ए बी सी या कंपनी इसकी रियल वर्थ जो है वो नहीं जानती कि इसकी रियल वर्थ है कितनी, आई मीन हमें कितने पैसों में इसे ख़रीदना चाहिए और क्या ये जो यहाँ पर अपनी बैलेंस शीट्स या अपने अकाउंट्स जो भी ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट शो कर रही है क्या वो रियल है भी या नहीं, आ, किस तरीके से हम इनकी वेल्थ कैलकुलेट करें और क्या मेथड हम यूज़ करें इसके गुडविल या वेल्थ को कैलकुलेट करने में, एसेट्स लाइबिलिटीज़ में। सो, ये कंफ्यूज है, यानी कि ये इसको परचेज तो करना चाहती है बट ये इसकी रियल वर्थ नहीं जानती है। सो, ये अब किसके पास जाएगा, ए बी सी कंपनी जो है यहाँ पर जाएगी एक investment bank के पास, ठीक है। इन्वेस्ट यहाँ पे देखो एग्जिस्टेंस स्टार्ट हो गई investment bank की, ये आ गया investment bank. तो अब investment bank क्या काम करेगा कि ये डिलीजेंस से काम करेगा और ये एक्स वाई जेड कंपनी की क्या करेगा, वैल्यू उसे फाइंड आउट करेगा, ठीक है, वैल्यू फाइंड आउट करेगा, उसके सारे एक्सपेक्ट को अपने आप देखेगा और फिर यहाँ पे ये इसे एडवाइस करेगा, यहाँ पे एडवाइस करेगा ये बी सी कंपनी को कि अब आपको इस वाली कंपनी को ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए, और ख़रीदना चाहिए तो क्या आपको रेंज रखनी चाहिए, क्या इसकी गुडविल है, क्या इसकी वेल्थ है, इससे रिलेटेड सारे जो भी एक्सपेक्ट है वो ए बी सी को बताएगा। देन उसके बाद ए बी सी जो है कंपनी अपना डिसीजन लेगी कि वो इसे परचेज़ करे या फिर परचेज़ ना करे, ठीक है। सो ये वर्क होता है आपका investment bank का, जो कि यहाँ पे बैंक कर रहा है। और जो ये सारी प्रोसेस है ये भी कराई जाती है investment banking पर, सिर्फ कैपिटल को रेस करने में हेल्प करना या उन्हें एडवाइस देना, यही investment banking नहीं होती, बल्कि इसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस इंक्लूड होते हैं जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक और पॉसिबिलिटी ये भी है कि हो सकता है कि एक्स वाई जेड कंपनी की भी हेल्प कोई और investment bank कर रहा हो, यानी कि एक्स वाई जेड कंपनी ने भी किसी और investment bank को अपॉइंट कर रखा हो ये बताने के लिए कि हम जो है सेल अपनी कंपनी को कितने अमाउंट में करें, इसे करें भी या ना करें, ठीक है। सो तो ये पॉसिबिलिटी भी यहाँ पर बन सकती है। I hope now it's clear to you. So friends, अगर आपको वीडियो किसी भी वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो, आपको अच्छी लगी हो कोई वीडियो, तो please subscribe my channel, okay. चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं।
सर्विसेज, कौन कौन सी सर्विसेज देते हैं investment bank? Services by investment bank, तो क्या सर्विसेज देते हैं? प्राइमरी मार्केट से रिलेटेड सर्विसेज देते हैं, सेकेंडरी मार्केट से रिलेटेड सर्विसेज भी देते हैं एंड कुछ अदर सर्विसेज भी देते हैं। तो कौन कौन सी हैं देखिए, प्राइमरी मार्केट की सबसे पहले अगर हम सर्विसेज की बात करें तो वो है कैपिटल को रेस करने में हेल्प करते हैं। मैंने आपको पहले बताया था, अगर आप मर्जर एक्विजिशंस हो रहा है किसी दो कंपनी का एक्विजिशन, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल में भी बताया कि एबीसी कंपनी एक्स को खरीदना चाहती है, सो इसमें भी ये गाइड करते हैं, कुछ जनरल एडवाइजरी सर्विसेज भी देते हैं। नेक्स्ट आता है सेकेंडरी मार्केट सर्विसेज। इसमें वो क्या करते हैं, सिक्योरिटीज़ बिजनेस करते हैं और असेट्स मैनेजमेंट सर्विसेज करते हैं और वेल्थ मैनेजमेंट सर्विसेज में भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास अदर सर्विसेज। इसमें क्या करते हैं, छोटी मोटी और सर्विसेज एडवाइस देते हैं। क्या एडवाइस देते हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, ठीक है, advice related to private client की प्राइवेट क्लाइंट से रिलेटेड एडवाइस देते हैं, advice related to sales and trading, advice related to research, ये सारी एडवाइस भी investment bank जो है प्रोवाइड करते हैं। सो ये थ्री टाइप के सर्विसेज जो है वो investment bank प्रोवाइड करते हैं। नाउ अब हम बात करेंगे, सर्विसेज हमने पढ़ लिया तो अब हम बात करेंगे कि फंक्शंस क्या होते हैं आपके investment bank के। सो, देखते हैं आगे कि किस कितने टाइप के हमारे फंक्शंस होते हैं। सो, देखिए ये है functions of investment bank. Investment bank जो है वो कोई एक या दो काम नहीं करता बल्कि बहुत सारे काम करता है, जिसको ये इस डायग्राम के थ्रू दिखाया गया है। सो, देखिए आप कितने सारे वर्क जो है ये कर सकता है। अब नेक्स्ट हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। ऑल राइट, चलिए एक्सप्लेन करते हैं। So here we go about the functions of investment banks. क्या होते हैं? सबसे पहला है आईपीओ। आईपीओ में हेल्प करते हैं, मतलब प्राइमरी मार्केट में हेल्प करते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में हेल्प करते हैं। कैसे ये इसको अंडर राइटिंग सर्विसेज देते हैं? मेन यही है कि आईपीओ में किस तरीके से हेल्प करते हैं कि वो अंडर राइटिंग सर्विसेज देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख सकते हैं आप इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट में, here I and dot stands for investment, ठीक है। Investment banks कैसे हेल्प करते हैं, ये इसे एडवाइस देते हैं परचेज करने में, मैनेज करने में, सिक्योरिटीज़ की हेल्प करते हैं। कुछ और आपकी जैसे रियल एस्टेट खरीदे ना खरीदे, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें या ना करें, ये भी एक दूसरी कंपनीज को बताते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस को भी बताते हैं, ठीक है। तो तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उसे मैनेज करने में भी ये हेल्प करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है बुटिक्स। इसमें क्या होता है कि जो स्मॉल investment banking कंपनीज होती हैं, बिग इन्वेस्टमेंट कंपनीज भी हैं, मतलब बहुत बड़े बड़े बैंक्स भी हैं investment bank, और कुछ स्मॉल स्मॉल भी हैं। सो ये क्या करते हैं कि सर्विसेज देते हैं। सो आप देखिए कि जो स्मॉल बैंक्स होते हैं वो किस टाइप का काम करते हैं, जिसे आप बुके कहते हैं। ये मेनली स्पेशलाइज होते हैं ट्रेडिंग बॉन्ड्स में, एडवाइस देते हैं मर्जर एक्विजिशंस में और टेक्निकल एनालिस्ट की तरह भी काम करते हैं। तो इसे हम कह देते हैं बुटिक्स। अब आगे पढ़ेंगे टाइप ऑफ बैंक्स में आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए और ये किसमें हेल्प करते हैं? मर्जर एंड एक्विजिशन में मैंने आपको पहले भी बताया था। अनदर एक जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है investment bank का कि वो मर्जर एक्विजिशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रक्चरिंग ऑफ डेरिवेटिव्स। डेरिवेटिव्स ये भी हेल्प करते हैं इसके अंदर, मतलब कि आ, एक रिसेंट जो आपकी अंडरलाइन कैश सिक्योरिटीज़ होती हैं इसमें ये आपकी हेल्प करते हैं। डेरिवेटिव्स आपने पढ़ा ही होगा। नेक्स्ट होता है मर्चेंट बैंकिंग। इस बहुत बिग कॉन्सेप्ट है मर्चेंट बैंकिंग। आप चाहेंगे तो आप कमेंट कर दीजिएगा अगर आपको इस टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए हो तो। सो मर्चेंट बैंकिंग में आपको हेल्प कर सकते हैं, प्राइवेट इक्विटी में हेल्प करते हैं मर्चेंट बैंकिंग में, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है और क्या करते हैं, रिसर्च। अगर आपको किसी भी एडवाइस रिलेटेड टू रिसर्च देते हैं, जैसे हमने इसे सर्विसेज में भी पढ़ा कि और क्या काम करते हैं, ये रिपोर्ट्स आपकी देखते हैं, रिव्यूज़ करते हैं और सारी रिपोर्ट्स को, और देखते हैं कि बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, ये इस तरीके की भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट रिस्क मैनेजमेंट में काम करते हैं। अगर कंपनी के लिए क्या क्या रिस्क अराइज हो सकते हैं और फ्यूचर में क्या होंगे, करंट में क्या है, कंपनी के किस Act से किस टाइप का रिस्क अराइज होगा, ये सब भी आपको गाइड करते हैं investment bank. All right, next देखिए type of investment bank. तो ये हमने सारे जो पढ़े ये थे functions of investment bank. If you want then pause and take screenshot, ठीक है, अबाउट द फंक्शंस. सो ये हो गए आपके पास फंक्शंस ऑफ investment bank. अब हम बात करेंगे टाइप से रिलेटेड। सो देखिए टाइप्स क्या होते हैं, type of investment bank कितने टाइप के होते हैं। इसके लिए वैसे तो ये बहुत सारे टाइप के होते हैं, पर जनरली इसमें फोर टाइप के इंक्लूड होते हैं, जिसको मैंने आपको यहाँ एक कंपैरिजन फॉर्म में दिखाया है ताकि आपको डिफरेंस से उनका मीनिंग जो है वो काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाए। और देखिए क्या होते हैं सबसे type of investment bank type जो होते हैं यहाँ पे फोर थिंग्स से मैं आपको बताऊंगी, जैसे कि साइज़, इसकी coverage, type of services and number of employees. सबसे पहला होता है बुल्ज ब्रैकेट। ये एक टाइप investment bank, पहले टाइप का जो बैंक है वो है बुल्ज ब्रैकेट, जिसे फुल सर्विसेज भी कहते हैं। फ्रेंड्स ये investment bank के नेम नहीं है, ये उसके टाइप के नेम है कि किस किस टाइप के नेम होते हैं। तो पहली इन्वेस्टमेंट टाइप का जो नेम होता है वो होता है बुल्ज ब्रैकेट, जो कि बहुत बड़ा बैंक का होता है। फुल सर्विसेज है तो इसका साइज़ क्या होता है, ह्यूज होता है। कवरेज इसकी यानी कि कहाँ पे है, आ, कितनी कंट्रीज़ में है, तो ये लगभग जितने भी सारी कंट्रीज़ है उन सब में इस टाइप के आपको बैंक मिल जाएंगे। सारी टाइप की सर्विसेज देते हैं और नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट आता है रीजनल बुकेट्स। मैंने बताया था ना कि इसमें आपको इंक्लूड होगा। ये क्या होते हैं, ये सबसे स्मॉलेस्ट होते हैं, इसका साइज़ ये किसी एक पर्टिकुलर एरिया में होते हैं। ये सारी सर्विसेज नहीं देते। Investment banking की सर्विसेज बहुत सारी होती है, आपको पता है कि हम यहाँ किस सर्विसेज की बात कर रहे हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड अदर। तो इसमें से कुछ सिलेक्टेड सर्विसेज देते हैं और इसमें एम्प्लॉयज़ जो होते हैं वो भी बहुत कम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइप का जो investment bank होता है वो होता है मिडल मार्केट। इसमें क्या होता है, ये इन दोनों के मिडिल होता है, यानी कि सबसे जो investment bank अगर कोई बहुत बड़ा है जो सारी सर्विसेज देता है तो उसे हम क्या कहते हैं कि ये बुल्ज ब्रैकेट का investment bank है। अगर कोई जो है बहुत छोटा है, जो सबसे छोटा है, उसे कहते हैं रीजनल बुकेट। और एक होता है मिडिल मार्केट जो मीडियम साइज होता है जिसका, ठीक है, जो कि मल्टीनेशनल नहीं होता लेकिन ये एक स्टेट से ज़्यादा में होता है, in more than one state.
किस टाइप की सर्विसेज देता है? ये आपको सर्विसेज तो ये सारी देता है, लेकिन स्पेशलाइज ये कुछ सर्विसेज में होता है। जैसे कि ये वाला होता है सारी टाइप की सर्विसेज देता है और सब में स्पेशलाइज भी होता है, बट इसमें ऐसा नहीं होता। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट इलाइट बुकेट भी होता है एक फोर्थ नंबर पे। ये क्या होता है, बुल्स ब्रैकेट के इक्वल होता है वैसे तो ये, और कुछ रीजन्स में होता है और कुछ आपके सर्विसेज में स्पेशलाइज भी होता है। सेम यही कॉन्सेप्ट है, और इस लेकिन इसमें एम्प्लॉयज़ में डिफरेंस आ जाता है। वैसे इसी के जैसा होता है लेकिन एम्प्लॉयज़ ये अपने पास कम रखता है, बट द बेस्ट वन, ठीक है। सो ये आपका हो गया type of investment banks. तो फ्रेंड्स कुछ टॉप के जो नेम है मैं आपको बताती हूँ, कुछ इम्पोर्टेंट नेम टॉप के आप कह सकते हैं, या फिर आपके कुछ जाने माने जो नेम investment bank के, आपके बैंक ऑफ अमेरिका आप कह सकते हैं, आप सिटी बैंक कह सकते हैं, बैंक ऑफ अमेरिका कह सकते हैं, या आप कह सकते हैं मॉर्गन स्टैनली। मॉर्गन स्टैनली भी एक बैंक है जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करता है, वो investment bank ही है एक तरीके का मॉर्गन स्टैनली। ओके, कोटक investment banking भी है, बी एन पी पेरिबास भी है, जे पी मॉर्गन। तो ये भी क्या है आपके, ये सारी कुछ इम्पोर्टेंट कह सकते हो या फिर कुछ चुनिंदा नामों में से मैं आपको बता रही हूँ investment bank के बारे में। ये कुछ नेम है, आप सर्च कर सकते हैं, you can find it easily on the Google. So friends ये था आपका investment banking के बारे में। सो, अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और कोई भी टॉपिक जिस पे आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। Till then stay tuned, bye bye, take care.